खबर ग्वालियर से है, जहां भाजपा के जिलाध्यक्ष कमल माखीजानी का एक होटल में शराब पार्टी करते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। सबसे पहले यह वीडियो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अरुण सुभाष यादव ने अपने ट्विटर हैंडल पर जारी किया था। साथ ही कमेंट किया था कि क्या शिवराज इस तरह प्रदेश को नशा मुक्त की ओर ले जाएंगे। एक और पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती शराबबंदी के लिए आवाज उठा रही हैं। शिवराज शराबबंदी से पहले लोगों को नशा मुक्ति के लिए जागरूक करने की बात कहते आए हैं, पर भाजपा जिलाध्यक्ष ने उनके अभिमान पर सवाल खड़े कर दिए हैं। मध्य प्रदेश में कांग्रेस के बड़े नेता व पूर्व मंत्री अरुण सुभाष यादव ने गुरुवार को अपने ट्विटर पर एक वीडियो अपलोड कर भाजपा के शराबबंदी या नशा मुक्ति अभियान पर सवाल उठाए हैं। असल में इस वीडियो में होटल के एक रूम में 4 लोग बैठकर शराब पार्टी कर रहे हैं। उनमें भाजपा के वर्तमान जिलाध्यक्ष कमल माखीजानी भी सामने बैठे हैं। वह वीडियो में कांच का ग्लास उठाकर वाइन पीते हुए दिख रहे हैं। उनके साथ के लोग भी जाम टकरा रहे हैं। इस वीडियो के ऊपर अरुण सुभाष यादव ने लिखा है कि यह है भाजपा का असली चाल चरित्र और चेहरा। ग्वालियर भाजपा जिलाध्यक्ष कमल माखीजानी का शराब पीते हुए वीडियो। मुख्यमंत्री जी, आपके जिलाध्यक्ष प्रदेश में ऐसे नशाबंदी का जागरूकता अभियान चला रहे हैं। अरुण यादव ने यह वीडियो अपलोड करने के बाद ट्विटर पर अपने राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी, प्रदेश पीसीसी के चीफ कमलनाथ व पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह सहित कई कांग्रेस और भाजपा नेताओं को टैग किया है। अब यह वीडियो ट्विटर के साथ ही सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और भाजपा नेताओं की बोलती बंद है। खासकर BJP जिलाध्यक्ष ग्वालियर का तो कोई स्टेटमेंट ही नहीं आया, वो भी जब तक भोपाल में ही वरिष्ठ नेताओं के साथ हैं।